नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अस्थमा के क्या-क्या लक्षण होते हैं और कैसे आप उनसे छुटकारा पा सकते हैं। सांसों से जुड़ी बीमारी और खासतौर पर अस्थमा के बारे में पहले से कुछ भी नहीं प्लान किया जा सकता, क्योंकि खांसी, सांस फूलना, घबराहट होना या अस्थमा अटैक आना ये ऐसी दिक्कत है जो कभी भी और कहीं भी अचानक आपको घेर लेती है। अगर आपको या आपके किसी अपने को अस्थमा की दिक्कत है तो यहाँ जाने कि जब आपके पास कोई दवाई ना हो उस स्थिति में इस समस्या से कैसे निपटे। अस्थमा का रोग किसी को अचानक भी अपनी गिरफ्त में ले सकता है, लेकिन लंबे समय से खांसी का बने रहना या सांस लेने में दिक्कत होना इसके मुख्य लक्षण होते हैं। यदि किसी व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो रही है या सांस लेते समय असहज करने वाली ध्वनि सुनाई दे रही है तो साथ ही सीने में जकड़न महसूस हो रही है तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए। साथ ही समझ जाना चाहिए कि सेहत के साथ सब कुछ ठीक नहीं है। अब जानते हैं कि पर डॉक्टर की क्यों जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आप अस्थमा के पेशेंट हैं तो पहले से ही आप इसका इलाज ले रहे होंगे तो आपको पता होगा कि हर अस्थमा अटैक पर डॉक्टर को दिखाने की जरूरत नहीं होती है। उन्होंने जो दवाइयाँ और प्रिकॉशन आपको दी हुई होती है आप उन्हीं को फॉलो करते हैं। लेकिन अगर आपको अस्थमा का अटैक अचानक आ गया है तो आपको क्या करना है, अब इस पर बात करते हैं। सबसे पहले कमर को सीधे रखते हुए बैठ जाए और अपने आप को शांत करने का प्रयास करें। जब आप सीधे बैठकर या खड़े होकर शांत मन से गहरी सांस लेने का प्रयास करते हैं तो इससे फेफड़ों में मौजूद एयर बैग्स को खुलने में मदद मिलती है। जरूरी मात्रा में ऑक्सीजन आपके शरीर में पहुंच पाती है और आप राहत महसूस करते हैं। गहरी सांस लेने से सांसों की संख्या भले ही कम हो जाती है, लेकिन इससे एयर बैग्स लंबे समय तक खुले रहते हैं, जिससे शरीर में धीरे-धीरे ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने लगती है और पेशेंट को राहत मिलती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, और जानकारी के लिए बने रहिए ABNN के साथ।